हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको एंजल वन ऐप के अंदर कोई भी gtt order क्रिएट करना है तो आप इसको कैसे क्रिएट करेंगे, इक्विटी स्टॉक्स में आप इसको कैसे एप्लीकेबल करेंगे, इसकी वैलिडिटी कितनी होगी, इसमें आप कैसे लिमिट प्राइस को सेट करेंगे, उसके अंदर जब आप, आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे तो इसके अंदर क्या फीचर्स अवेलेबल होंगे, तो आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। आप वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जब आप कोई भी स्टॉक को सर्च करेंगे, मान लो एग्जांपल के लिए मैंने टाटा मोटर्स को सर्च करा हुआ है, आपको gtt order क्रिएट करना है तो आप सबसे पहले इस ऑप्शन को ऑन करेंगे। उससे पहले मैं आपको फीचर्स की बात करता हूँ कि इसमें क्या-क्या फीचर्स एप्लीकेबल होंगे। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, थोड़ा टिक मार्क है ये, तो इसमें आपके बेनिफिट इसमें पता चल जाएंगे। इसमें क्या होगा, इसकी जो वैलिडिटी होगी उसकी वैलिडिटी वन ईयर की वैलिडिटी होगी कोई भी स्टॉक्स को। जब आप कोई भी ऑर्डर्स लिमिट ऑर्डर लगाएंगे, वन ईयर के अंदर वो ऑर्डर जिस रेट पे आपने पुल करा है तो उसके ऊपर आ जाता है, तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, वरना आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाता है। इसकी वैलिडिटी मतलब एक साल तक आपको चेंज करने की नीड नहीं होती। इसको आप यहाँ भी शो कर सकते हैं कि within one year expiry date के अंदर। इसमें ऑर्डर कैसे लगाना, एलटीपी कैसे लगेगा, उसमें हम अब बात करेंगे। ये ऑप्शन सिर्फ डिलीवरी के लिए एप्लीकेबल होगा, इसमें कोई इंट्राडे एप्लीकेबल नहीं होगा। इसमें आप मार्जिन यूज़ कर सकते हैं या फिर डिलीवरी पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं, इंट्राडे में एप्लीकेबल नहीं होता। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस ऑप्शन को ऑन करना पड़ेगा। जब आप इसको ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद ये पूरा पेज, सॉरी अगेन दोबारा करता हूँ मैं इसको, अब ये पूरा पेज gtt का ऑन हो चुका है। इसमें आप सिर्फ gtt order को ही पुट कर पाएंगे। तो सबसे पहले नंबर ऑफ शेयर्स आएंगे, आपको डिलीवरी सिलेक्ट करना पड़ेगा। नंबर ऑफ शेयर्स, कितने शेयर्स आपको बाय करने हैं, आप अपने जितना आपका फंड्स होगा उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे मैनुअली लिमिट नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद trigger price and limit price, ये दो प्राइस कौन से होंगे ये आप हमेशा समझना कि ये बाइंग प्राइस होंगे। बाइंग प्राइस का मतलब कि किस रेट पे आप स्टॉक्स को बाय करना चाहते हैं। एग्जांपल के लिए nine six four point six five अब इसका प्राइस चला हुआ, आप इसको नाइन हंड्रेड पे बाय करना चाहते हैं तो जो ट्रिगर प्राइस होगा इसमें आप नाइन हंड्रेड डालेंगे और जो लिमिट प्राइस होगा इसमें आप थोड़ा सा डाउन एट नाइन्टी फाइव कर सकते हैं, एट नाइन्टी एट कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा दो कुछ पॉइंट्स का गैप इसलिए मांगा जाता है कि स्टॉक मूवमेंट ज़्यादा ना होने की वजह से आपका जो ट्रिगर है वो हिट हो जाए। तो नौ सौ से आठ सौ पचानवे के बीच में जो भी प्राइस होगा आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा विद इन वन ईयर, एक साल की वैलिडिटी के अंदर। और आप नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे प्लस का ऑप्शन है, इसमें क्या है, जब आप इस पर टिक मार्क करेंगे तो इसमें आप टारगेट एंड स्टॉप लॉस दोनों लगा सकते हैं। वो कैसे आप पुट कर पाएंगे, जब आप इसको प्लस पे टिक क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ऑप्शन होगा स्टॉप लॉस ट्रिगर प्राइस में आप स्टॉप लॉस को ऐड कर सकते हैं। बट एक चीज़ हमेशा याद रखना, आप इस स्टॉप लॉस को किस टाइम ऐड कर पाएंगे, जब आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा।
पहले आप इस टाइम इसको नहीं कर सकते क्योंकि आपका ऑर्डर अभी पेंडिंग पोजीशन में, क्योंकि आपने नाइन हंड्रेड आपने प्राइस डाला हुआ, जब तक वो प्राइस नहीं आएगा आपका ऑर्डर पेंडिंग रहेगा। एग्जीक्यूट होने के बाद उसके बाद आप इस पर टिक मार्क करेंगे तो आप इसमें एसएल का प्राइस लगा सकते हैं। इसकी वैलिडिटी भी वन ईयर की होगी। इसका मतलब ये होगा कि आपको एक साल तक एसएल को चेंज करने की नीड नहीं है, एक साल तक आपका जो आपने प्राइस लगाया बाइंग प्राइस, आप उसको चेंज करने की नीड नहीं होती। और जब आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा उस एग्जीक्यूट पोजीशन के ऊपर क्लिक करके आप वहाँ से टारगेट के भी सेट कर सकते हैं। तो आपके तीनों एक साथ में पुट हो जाएंगे। ये टारगेट एंड स्टॉप लॉस किस टाइम पे ऐड होंगे? Target and stop loss position को एग्जीक्यूट होने के बाद। सबसे पहले आप फ्रेश ऑर्डर क्रिएट करना, जब आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाए उसके बाद आप इसमें टारगेट एंड स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। टारगेट आप अपनी पोजीशन जो एग्जीक्यूट पोजीशन को आपके पोर्टफोलियो में जाके उसके ऊपर एग्जीक्यूट कर सकते हैं और स्टॉप आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। और क्रिएट gtt करेंगे तो आपका ऑर्डर ये पेंडिंग पोजीशन में चला जाएगा। फिर भी आपको कोई डाउट आप चैनल पे जाके कमेंट कर सकते हैं। Thank you.